हेलो दोस्तों, welcome to my channel SKK exam study channel. तो दोस्तों सीईटी का जो एग्ज़ाम है वो क्या है, पाँच छः छः नवंबर के बीच में, यानी कि शनिवार और रविवार को क्या है होने वाला है। बहुत चार शिफ्ट के अंदर ये एग्ज़ाम होगा, यानी कि एक दिन के अंदर क्या है दोस्तों दो शिफ्ट बनाई गई हैं। तो बहुत सारे बच्चे क्या है एग्ज़ाम देने के लिए जाएंगे और उनको क्या है थोड़ी सी मैं जानकारी उनके साथ शेयर करूंगा। बहुत सारे बच्चों के मन में अभी भी ये डाउट है कि हमें एग्ज़ाम में लेकर क्या जाना है। देखो दोस्तों, एग्ज़ाम में क्या है आपको लेकर क्या जाना है, एक तो admit card. मैं बताता हूँ क्या ये चार चीज़ें हैं जो आपकी आपको एग्ज़ाम में ज़रूर लेकर जानी है। एक तो दोस्तों क्या है, admit card लेकर जाना है। Admit card का जो फ्रंट पेज है वो आपको निकलवाना है, और जो फोर्थ पेज है, फोर्थ पेज क्या है दोस्तों, self declaration है, उसको आपने क्या है भरना है। बहुत ही कॉमन चीज़ें हैं जो कि आप आसानी से भर लोगे, उसमें आपको कोई भी दिक्कत नहीं होने वाली। तो दोस्तों सबसे पहले आपने क्या है admit card लेकर जाना है। Admit card अब आप कैसे निकलवाएंगे, बहुत सारे बच्चों के अपने में ये भी है कि admit card कलरफुल होना चाहिए या वैसे होना चाहिए, वाइट बैकग्राउंड वाला होना चाहिए। तो देखो दोस्तों मैं आपको बता देता हूँ कि admit card क्या है, आपका जो फ्रंट पेज है आप उसको कलर पेज निकलवा लो, ठीक है। अगर पूरा का पूरा कलर निकलवा सकते हो तो बेस्ट है, लेकिन फिर भी क्या है फ्रंट पेज तो आपका क्या है कलर वाला ही होना चाहिए, ठीक है। एग्जाम देने के लिए आप चाह रहे हो तो आपने क्या है कलर वाला प्रिंट निकलवा लेना है admit card का। दो फोटो आपके पास होनी चाहिए। अब बच्चों के मन में डाउट है कि जो फोटो हमने अपलोड किया था दो साल पहले, क्योंकि फॉर्म भरते भरते क्या है काफ़ी लंबा अरसा गुजर गया है, तो अगर आपके पास जो आपने फॉर्म भरा था उसमें जो आपने फ़ोटो अपलोड किया है अगर वो वैसा फ़ोटो भी नहीं भी है तब भी आप क्या है जो हाल फिलहाल का जो दो फोटो है आपके पास वो ले जा सकते हो। अगर पहले वाले जो आपने फॉर्म भरते समय जो फोटो अपलोड किए थे ना, अगर वो आपके पास है तो वो ले जाओ, नहीं तो अभी जो करंट वाले हैं दो फोटोग्राफ आप उनको भी ले जा सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। तो दोस्तों यहाँ पर एक तो admit card हो गया, फिर क्या है दो फोटो लेके जाने हैं और एक आधार कार्ड। आप आधार कार्ड भी ले जा सकते हैं और वोटर आईडी कार्ड भी ले जा सकते हैं, या आपकी पहचान, इनके बिना क्या आप सेंटर में एंट्री नहीं कर सकते, ठीक है। फोटो स्टेट नहीं चलेगी, आपको क्या है अपना ओरिजिनल आधार कार्ड लेकर जाना है। कहीं आप फोटो स्टेट लेकर जाओ तो वो वहाँ पर मान्य नहीं होंगी। तो दोस्तों उसके बाद क्या है एक self declaration का फॉर्म है जो कि मैंने आपको बता दिया है। ये चार चीज़ें आपको एग्जाम में लेकर जानी है। और आपको क्या है दोस्तों, देखो हरियाणा रोडवेज ने क्या है अपने जो सभी बसों को क्या है जो किराया है वो माफ़ किया हुआ है। आप तीन से चार नवंबर, जो तीन से चार नवंबर है, क्योंकि पाँच नवंबर को तो एग्जाम होगा, तीन से चार नवंबर तक क्या है आप अपने नज़दीक के जो डिपो हैं वहाँ पर जाकर क्या है बस की टिकट कंफर्म करवा सकते हैं, यानी कि अपने नाम करवा सकते हैं। वो आपको कोई टिकट नहीं देंगे, आपका जो admit card है उसके पीछे क्या है बस का नंबर लिख देंगे और आपको क्या है दोस्तों वहाँ पर स्पष्ट रूप से लिख देंगे कि आपकी ये सीट है। जब भी बस जाएगी तो आप क्या है उस सीट पर बैठकर आसानी से जा सकते हैं। तो दोस्तों आपके लिए क्या है बेस्ट ऑफ लक, आपको क्या है बहुत सारी शुभकामनाएं। और आपको क्या है देखो दोस्तों, आपने अगर हमारे चैनल को देखा है, जो भी हमारे सब्सक्राइबर हैं, आने वाले समय में बहुत ही बड़ा चैनल होने वाला है, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट हम आपको क्या है एजुकेशन देंगे और आपके साथ हैं। आपका सुझाव आप हमारे लिए काफ़ी मायने रखेगा। आपको जो भी कंटेंट चाहिए हम आपके लिए ला कर रहेंगे और जो भी क्वेश्चन पेपर जल्दी से आ जाएगा तो हम क्या है उस क्वेश्चन पेपर को जल्दी से सोल्व करवाने का प्रयास करेंगे। तो एग्जाम होती ही अगर क्वेश्चन पेपर हमें टाइम पर मिलता है तो हम आपको क्या है उसको पूरा का पूरा सोल्व करके उसका सोल्यूशन निकाल के देंगे। तो दोस्तों सभी बच्चों को क्या है बहुत ही शुभकामनाएँ हम देते हैं कि ये एग्ज़ाम हो रहा है और बहुत सारे बच्चे क्या है इस एग्ज़ाम की वेट भी कर रहे थे। तो आपको क्या है ये चार के चार document दोस्तों लेकर जाने हैं और कोई भी document आपसे छूट ना जाए। और एक और पॉइंट, जिनके क्या है दोस्तों डेट ऑफ बर्थ गलत है या जिनके रोल नंबर में कुछ कमी है या फोटो में कुछ कमी है, तो अगर मान लो किसी की डेट ऑफ बर्थ है तो आपने क्या अपना दसवीं का प्रमाण पत्र लेकर जाना है, दसवीं की जो मार्कशीट है उसको ले जाओ। फिर क्या है दोस्तों अगर फिर भी काम नहीं चलेगा ना तो उसके साथ एक जो एफिडेविट है आप कहीं से भी कोर्ट में से बढ़वा सकते हैं, दस बीस रुपये में बढ़ जाएगा। आपको क्या है वो एफिडेविट लेकर जाना है, ठीक है। उस एफिडेविट में लिखवा लो कि हमारी डेट ऑफ बर्थ ये है और क्या है ये ऐसे ऐसे गलत हो गई है, तो वहाँ पर आप उस एफिडेविट को दिखा दोगे तो वो मान्य होगा, आपको क्या है एग्जाम के अंदर एंट्री मिल जाएगी। तो दोस्तों आपको क्या है बहुत सारी बधाइयाँ और एग्ज़ाम अच्छे से करना। और उसमें जो आपको एक और बात बता देता हूँ कि आपको सभी क्वेश्चन क्या है अटैम्प्ट करने हैं, ठीक है। आपको पांच विकल्प मिलेंगे, वो पांचवा विकल्प ये होगा, आपने अगर वो क्वेश्चन छोड़ दिया, मान लो कि आपने एक क्वेश्चन छोड़ दिया, वो पांचवा विकल्प नहीं भरा, तो आपका क्या है उसका नंबर कटेगा दोस्तों। तो आपने पांचवा विकल्प भरना है, सभी क्वेश्चन को अटेम्प्ट करना है। ओ जो है ओ एम आर सीट है, ठीक है, ओ एम आर सीट है, उसको क्या है खाली नहीं छोड़ना है, आपने सभी क्वेश्चन को अटेम्प्ट करना है, नहीं तो क्या आपको नुकसान हो सकता है। जो भी क्वेश्चन आप छोड़ोगे तो उसको क्या है आपको नुकसान की दृष्टि से देखा जाएगा। तो ये क्या है जैसे ने एक बहुत ही बड़ा एन टी ए ने क्या है बहुत ही बड़ा निर्णय लिया है ताकि सभी कैंडिडेट क्या है ओ एम आर सीट को भर के जाए और क्या है पारदर्शिता बनी रहे। क्योंकि बहुत सारे बच्चे क्या करते थे कि ओ एम आर सीट को खाली छोड़ देते थे, फिर क्या है आगे जाके उसको भर दिया जाता था। ऐसा क्या है अभी थोड़ा सा देखो रोक तो लगेगी और होने को तो कुछ भी हो सकता है, ठीक है, होने को तो कुछ भी हो सकता है तो, लेकिन दोस्तों फिर भी संभावना है, सरकार अपना पूरा प्रयास कर रही है कि पेपर कहीं से भी लीक ना हो और क्या है मतलब सही तरीके से पेपर हो जाए। तो दोस्तों ये जानकारी मैंने आपके साथ शेयर की है, इस वीडियो को शेयर करना। जय हिंद, जय भारत।